Good evening friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ एक बिल्कुल natural hair dye share कर रही हूँ जो बिल्कुल ब्लैक नहीं पर हाँ brown colour ज़रूर देगी। अगर आप सफ़ेद बालों से परेशान हैं तो ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है और बहुत ही सिंपल है। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कि इस रेमेडी को हम कैसे बनाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर लेना है आंवला। ठीक है, मेरे पास यहाँ पर फ्रेश आंवला है तो मैं यहाँ पर, मैंने यहाँ चार लिए पर मैं यहाँ पर तीन यूज़ करूँगी क्योंकि ये काफ़ी बड़े आंवला है। अगर फ्रेश आंवला हो तो सबसे बेस्ट है, अगर ना हो तो जो ब्लैक आंवला है उसके आप लगभग 10 से 12 पीस ले सकते हैं या दो चम्मच आंवला पाउडर। पर आंवला पाउडर अगर प्योर नहीं है तो फिर रिज़ल्ट नहीं आता है, इस बात का ध्यान रखें। मैंने आंवला जिसे इंडियन गूसबेरी भी कहते हैं उसे अच्छी तरह से तीन आंवला को छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। अब लेंगे कोई भी लोहे का बर्तन। लोहे का बर्तन लेना इम्पोर्टेंट है, इस बात का प्लीज़ ध्यान रखें। उसके बाद इसमें हम आंवला डाल देंगे और डालेंगे पानी एक बड़ा ग्लास। ठीक है, एक ग्लास डालेंगे पानी का। और उसके बाद जो यहाँ पर हम दूसरी चीज़ डाल रहे हैं वो है ratanjot, जिसे एंकलेट भी कहा जाता है। ये बालों को काला करने के लिए एक बहुत ही अच्छी हर्ब है। इसे बाल झड़ भी कहा जाता है। ये न ही सिर्फ बालों को काला बनाती है बल्कि उसके साथ साथ बालों को बहुत ही स्ट्रांग बनाती है, बालों को झड़ने से तुरंत ही रोकती है। तो ये एक बहुत ही अच्छी हर्ब है, प्लीज़ इसे ज़रूर यूज़ किया करें। जिनके प्री मेच्योर grey hair है उनके लिए बहुत ही अमेजिंग है ये हर्ब जो है ratanjot. ठीक है, अब लगभग दो चम्मच के जितनी हम यहाँ पर डालेंगे ratanjot. उसके बाद इसे रखेंगे गैस पर, गैस के फ्लेम को ऑन करेंगे और इसे ज़्यादा नहीं, सिर्फ पाँच मिनट तक हमें बॉईल करना है, बहुत ज़्यादा देर हम बॉईल नहीं करेंगे। ठीक है, जब पाँच मिनट अच्छी तरह से बॉयल हो जाए, दोनों चीज़ें नरम हो जाए, आपस में अच्छी तरह से मिल जाए, उसके बाद हम गैस के फ्लेम को बंद करेंगे और इसे ढककर ओवरनाइट छोड़ देना है। ठीक है, ओवरनाइट छोड़ने के बाद ये कुछ इस तरह का दिखेगा। आंवला जो है वो अपना रिएक्ट करेगा आयन के साथ और बिल्कुल ब्लैकिश कलर छोड़ेगा, और जो ratanjot है वो भी अपना कलर छोड़ेगी। अब हम क्या करेंगे, ratanjot और आंवला के साथ ही इसे हम ग्राइंड कर लेंगे क्योंकि हम यहाँ पर कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं करेंगे। इसके बाद इसे बहुत ही अच्छी तरह से हमें छान लेना है। ठीक है, पानी के साथ ही ग्रेट कर लें और उसके बाद छान लें। हमें यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा लिक्विड मिलेगा और जो ऊपर से बचेगा उसे डिस्कार्ड कर दें क्योंकि बिल्कुल ना के बराबर वो बचेगा, बहुत ज़्यादा नहीं है। हमने इसे बिल्कुल फाइन ग्राइंड किया था। ठीक है, अब यहाँ पर हमें लेना है, वो हमने साइड में रख दिया है। अब यहाँ पर हमें लेना है रोस्टेड आंवला पाउडर। आंवला को रोस्ट करके उसका पाउडर, उसे अच्छी तरह से ग्राइंड करके छान ले। अगर आंवला पाउडर है तो मेक श्योर कि प्योर हो, उसे अच्छी तरह से बिल्कुल रोस्ट करें जैसे वो ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो जाए। उसके बाद दो चम्मच हम डालेंगे, लोहे के किसी भी बर्तन में ही डालना है आंवला पाउडर, और दो चम्मच हम डालेंगे shikakai powder. Shikakai powder, amla powder ये सदियों से यूज़ होते हैं बालों को काला, लंबा, घना और मजबूत बनाने के लिए। ये शैम्पूज में भी यूज़ किए जाते हैं, उसके साथ मेहंदी में, पैक्स में, ठीक है। मैंने जो Shikakai पाउडर यूज़ किया है ये ब्लैक Shikakai पाउडर है जो काफ़ी अच्छा है। अब हम मैं यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस दे रही हूँ। यहाँ आपको डालना है Jatamasi पाउडर या फिर डालना है bhringraj पाउडर। दोनों में से आपके पास जो भी आसानी से अवेलेबल हो, क्योंकि ये दोनों ही पाउडर बालों को काला बनाने के साथ साथ बालों को मजबूत भी बनाते हैं। मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो चम्मच के जितना Jatamasi पाउडर। ये जो हमने तीन हर्ब्स डाली है, तीनों भी बालों को काला, लंबा, घना, मजबूत बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे heena मतलब मेहंदी, ठीक है। मेहंदी बहुत ज़्यादा ऐड ना करें, लगभग चार से साढ़े चार चम्मच बस। बहुत ज़्यादा मेहंदी अगर हम ऐड करते हैं तो वो रेडिश कलर छोड़ती है, पर हम इस तरह हर्ब के साथ डालेंगे और हर्ब्स थोड़ी ज़्यादा डालेंगे, जिससे हमने छः चम्मच लगभग हर्ब डाली थी और चार चम्मच डाली है मेहंदी, ठीक है। heena को हवा लगी हुई ना हो, प्लीज़ इस बात का ध्यान रखें, और बहुत दिनों तक रखी हुई ना हो। अब इसकी एक अच्छी स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। एक दो चीज़ें हम और आगे ऐड करेंगे, तो प्लीज़ वीडियो को अच्छी तरह से पूरा वॉच करें। पहले इसकी एक स्मूथ बना लें, पेस्ट बना लें। प्लीज़ वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगे तो सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस करें, और तो जो भी वीडियो डालूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें और एक लाइक भी करें। तो चलिए देखते हैं आगे का प्रोसेस। अब हम इसे ढककर ओवरनाइट छोड़ेंगे, ठीक है। आठ से दस घंटे ओवरनाइट छोड़ना है। ओवरनाइट छोड़ने के बाद ये बिल्कुल इस तरह का ब्लैक दिखेगा, पर ये brown colour देगा क्योंकि हमने इसमें heena मतलब मेहंदी ऐड की है और heena अपना कलर छोड़ेगी। पर ये जो चीज़ें हैं ये अपना कलर heena के साथ कंबाइन करेंगे तो एक ब्राउनिश कलर देगी heena, ठीक है। अब हम इसमें डालेंगे आधा लेमन जूस। लेमन जूस जो है वो बालों को, एक तो इसमें विटामिन सी होता है, इसके कलर को और इन्हेंस करेगा, डार्क करेगा। दूसरी बात तो बालों में डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो वो ख़त्म होगी और बालों में शाइन आएगी, ठीक है। लगभग एक बड़ा चम्मच डालेंगे हम लेमन जूस का। उसके बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और यहाँ पर एक चीज़ हम और डालेंगे, अगर है तो प्लीज़ ज़रूर डालें, अगर नहीं है तो आप इसे स्किप करें, पर हो तो ज़रूर डालें, जो कि है लौंग का तेल, जिसे हम क्लोव ऑयल भी कहते हैं।
ये एक तो एक डार्क कलर देने में हेल्प करेगा, दूसरे ये बालों की जड़ों को बहुत ही मजबूत बनाता है, तीसरा बालों में ड्राइनेस बिल्कुल नहीं आने देगा क्योंकि ये एक एसेंशियल ऑयल है। अब सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करें और उसके बाद लगाने का तरीका वही सेम है कि अपने बिल्कुल साफ बालों में इसे आपको लगाना है, ठीक है। ऑयल लगे हुए बालों पर न लगाएं, अच्छी तरह से लगा लें, छोटे छोटे बिल्कुल सेक्शन करें, चार से साढ़े चार घंटे ज़रूर रखें, शावर कैप पहनें और सिर्फ नॉर्मल पानी से अपने बालों को धो दें। ऑयलिंग के बाद अपने बालों को माइल्ड शैम्पू से वॉश करें।